नमस्कार, स्वागत है आपका Ats india पर और मैं हूं वी के शर्मा। किसान साथियों, आज मैं वीडियो लेके आया हूं उन बागवान साथियों के लिए जो करते हैं आम की फार्मिंग, आम के बागवान हैं। किसान साथियों, पिछले दिनों मैं गया था बगीचों में, तो मैंने देखा कि आम के पौधों पर जो मंजर लगे हैं वो काले पड़ चुके हैं। अब काले क्यों पड़े हैं, उसके पीछे क्या कारण है, इस विषय में आज की वीडियो में पूरा विस्तार से बताएंगे और साथ ही बताएंगे कि उसका निदान क्या है, किस प्रकार से उसको हम नियंत्रित कर सकते हैं जिससे कि हमारी पैदावार अच्छी मिले। किसान साथियों, जिससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जिससे कि आपको समस्त वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिल जाया करे। चलते हैं वीडियो में।
खेती हुई अब और भी आसान, क्योंकि आपको मिला है वी के शर्मा का साथ। खेती, बागवानी, जैविक खेती या हर्बल खेती में कीट एवं रोग नियंत्रण की नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Agriculture technique and solution.
बागवान साथियों, पिछले दिनों में कई बगीचों में गया था तो मैंने देखा कि कई पौधों पर मंजर आए हैं, परंतु वो काले पड़ रहे हैं। किसान साथियों, हमको सबसे पहले जानना ये ज़रूरी है, क्या हमारे बगीचों में भी यही समस्या आई है? अगर आपके बगीचों में कई पौधों पे ये समस्या आई है तो उसका समाधान हो सकता है, परंतु उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मंजरों का काला पड़ना आखिर कारण क्या है, काल, काले क्यों पड़े हैं। इसके पीछे तीन मुख्य कारण हैं। या तो पहला है, या तो समय पूर्व उसमें पुष्पन या मंजर पहले निकल आए हैं। दूसरा है, मंजर जब निकले थे तब तापमान क्या था, कम तापमान पर भी जब मंजर निकल आते हैं तो काले पड़ जाते हैं। और तीसरा कारण है कि जब मंजर निकले थे उस समय पे बारिश हुई थी और बरसात की वजह से फफूंद ने आक्रमण किया और वो फफूंद की वजह से पाउडरी मिल्ड्यू एक रोग होता है, वो लग चुका है। किसान साथियों, पिछले वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि जब आपके मंजरों पे पुष्पन यानी फ्लावरिंग ना हुई हो तब तक आप स्प्रे कर सकते हैं। यानी अभी हमें एक चांस और है कि हम उन पुष्पों को जो काले पड़ चुके हैं उनमें से भी उत्पादन ले सकते हैं। अब उत्पादन लेने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा उस विषय पे बात करेंगे। तो इसके लिए आपको मैं तीन दवाइयाँ बताऊंगा, उन तीन दवाइयों में से कोई एक ले लीजिए और एक दवाई ले करके आपकी समस्या का समाधान 100% तो नहीं, परंतु कम से कम 70 से 80% तक उन पौधों के मंजरों से जहां हमने फ्लावर लेने हैं वहां से आपको उत्पादन हो सकता है। अब दवाई का नाम आप नोट कर लीजिए। मैं भी पहले भी आपको बताई दवाइयाँ बताता था, तो दवाइयाँ मैं टेबल के माध्यम से आपको बताता हूँ। इन तीन दवाइयों यानी आपको पहले नंबर लेनी है प्रोपिकोनाजोल, 25 सीसी बाज़ार में आती है, इसकी 1 से 1.5 एम एल मात्रा प्रति लीटर पानी, यानी आप 2000 लीटर के लिए 2 लीटर मात्रा।
अथवा आप दूसरा टेक्निकल आपको बता रहा हूँ, हेक्साकोनाजोल पाँच परसेंट, इसको भी आप एक एम एल से दो एम एल पर लीटर पानी के हिसाब से, यानी 2000 लीटर पानी के लिए दो लीटर मात्रा आप इसकी रख सकते हैं। और तीसरा और अच्छा एक और टेक्निकल है जिसमें कि दोनों कॉम्बिनेशन आती है, यानी टेबुकोनाजोल और सल्फर का कॉम्बिनेशन आता है। ये बाज़ार में हारू के नाम से सुमिटोमो कंपनी का आता है। इसको भी एक ग्राम से डेढ़ ग्राम मात्रा पानी के हिसाब से आप रख सकते हैं। किसान साथियों, यहाँ मैं आपको एक, एक बात और बताऊंगा। अगर आपको दिखाई दे रहा है कि मधुमक्खी के अलावा तितली या कुछ ऐसे जो कीट हैं जो कि नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, उसके अलावा अगर आपको कोई ऐसा कीट नज़र आ रहा है जो कि मंजरों को नुकसान पहुंचा सकता है, फूल खिलने से पहले, आपको बार-बार मैं बता रहा हूँ, फूल खिलने से पहले, पहले वीडियो में बताया था और अभी भी बता रहा हूँ, फूल खिलने से पहले आप ये वाले टेक्निकल लगा सकते हैं। यानी एक, एक जो ठंडा है, इसकी आवृत्ति ठंडी है, वो दवाई मैं आपको बताऊंगा इंसेक्टिसाइड के रूप में, जो गर्म नहीं है, जो कि आपके फूलों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, वो है इमिडाक्लोप्रिड सत्तर परसेंट। इसकी एक ग्राम मात्रा चार लीटर पानी के लिए, यानी एक चौथाई ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसको आप साथ में लगा सकते हैं। किसान साथियों, यहाँ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इसके साथ स्टिकर जो सिलिकॉन आधारित हो उसका इस्तेमाल ज़रूर करें, जिससे कि हमारे पेस्टिसाइड की आवृत्ति बढ़ जाती है। किसान साथियों, मुझे लग रहा है कि आपको आपके मंजरों पे जो कालापन पड़ा है उस कालेपन को दूर करने के लिए निदान मिल गया होगा। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। साथ ही आपकी अगर कोई समस्या है तो मुझे ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताएं और कृपया करके रात में या दिन के किसी भी समय मुझे आप वीडियो कॉल करते हैं वो न करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मैं दिन में ज़्यादातर किसानों के मध्य रहता हूं और आपकी वीडियो कॉल का जवाब नहीं दे पाऊंगा, उसके लिए क्षमा चाहता हूं। आप कमेंट करें, मैं शत प्रतिशत उस कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।